तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और दबाईए बिल आइकन को ऐसे ही यूनीक टेक्नॉलोजिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो आज मैं आप सबको अन्बॉक्सिंग करके दिख्याने वाला हूँ अन्बॉक्सिंग करने के बाद मैं आप सबको इसके बारे में एक फुल ओवर्विव दूँगा तो चलिए सुन करता है वीडियो को सो लेट्स स्टार्ट देख सकते हैं दोस्तों उपर की तरफ लिखा है है एमीओ और यहाँ पर दोस्तों रवर्वर बैंड का जो है एंग कर दिए गया है उपर की तरफ और यहां पर लिखा है फिल लेटेवल साउंड और यहां पर टोटल चार हाइलाइट्स दी गई है यहां पर है फुल हैज टी साउंड दूसरा है एक्स्ट्रा बैस तीसरा ह और फोर्थ नंबर है जो मैगनेटिक यहां पर एक जो 12 मंस का वैरेंटी है वहां उसका भी हाइलाइट कर दिया है और यहां पर कुछ और स्पेसिफिकेशन दी गई है दोस्तों जैसे कि यह 350 हावर स्टैंडवाई हो सकता है 480 जो है इसका जो टॉकिंग टाइम है 480 इसका करता है फुल चार्ज होने में तो यहां पर पीछे की तरफ भी दोस्तों कुछ लिखा गया है उपर की तरफ देख सकते हैं यो लिखा गया है जैसे कि फीचर्स यहां पर कुछ दी गई है दोस्तों आप सब देख सकते हैं वही जो वही जो आगे की तरफ थी और यहां पर और कुछ स्पेसिफिकिशन देखिए दोस्तों यहाँ पर मॉडल लंबर सिस्टेम यहाँ पर जो है चार्जिंग टाइम और कुछ लिखा गया है और यहाँ पर लिखा है 12 मत वैरेंटी के साथ आता है यह एरफोन यहाँ पर है बार कोड और दोस्तों मैं यहाँ पर आप सबस कोड आएगा उसे आप अपने जो मार्केट रिटेलर को देंगे तो हो जाएगा यह रिप्लेस इजीली तो यहाँ पर तो चलिए करते हैं इसका अन्बॉक्सिंग फटा फट तो यह मैंने काटा सील को यहाँ पर दो तरफ ही सील होता है यह पैकेट तो दूसरे तरफ को भी काट लेते हैं दोस्तों तो अब हम यह जो फाइवर का उपर की तरफ है पैकेट उसे करते हैं पहले उपन तो वहाँ पर भीदर की तरफ भी एक जो कार्ट बोर्ट का है हाईलाइट्स वाला जो था सेक्षिन उसे भी हम निकाल दिया तो अब हम अपने ब्लुटूथ एरफ को पहले अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं तो यह बहुत ही अच्छी तरह से एटच किया गया है इसके पैकेट के साथ ताकि यह बाहर ना सके तो यह मैंने कर लिया बाहर अपने ब्लुटूथ एरफोन को तो अब हम इसे रखते हैं साइड में और इसके भीतर जो और कॉंटेंट्स हैं उसे देख लेते हैं क्या क्या है तो यह देखिए दोस्तों जैसे कि यहाँ पर जैसे कि आप सब देख सकते हैं काफी कुछ चीजे रखी गई है पहले तो दोस्तों यहाँ पर है एक यूजर गाइड आप सब देख सकते हैं एम्यो का यूजर गाइड यह देखिए दोस्तों इसे कैसे ऑपरेट कर सकते हैं चार्ज करेंगे कितना कैसे कनेक्ट कर सकते हैं बहुत कुछ लिखा है फिलाल तो मैं इसे नहीं पढ़ूंगा यह देखिए कुछ दिखा देता हूं आप सब को यहां पर यह एरफोंस का जो है पिक्चर दिया गया है तो फिलार रखते हैं इसे साइड में और दूसरे किया क्या चीज है उसे देख लेते हैं तो यह है मेरा मार्केट रिटेलर का बिल और यहां पर दी गई है एरवड़्स और यह एक यूस वी चारजिंग केबल जिसके मतलब से आप अपने इस एईरफोंस को चार्ज कर सकते हैं इसलीड तो अब हम इन एरवड्स को चेक कर लेते हैं दोस्तों यह देखिए दोस्तों यहाँ पर है टोटल चार एरबट्स दो मीडियम साइज और दो स्मॉल साइज और जो बीगर साइज है वो अल्रेडी आपके ब्लूटूथ एरफोन्स में फिट कई कड़ी की है तो यह देखिए दोस्तों टोटल हो गए चार और जो बीगर वाला है वो अल्रेडी अटाच किया गया है आप अपने प्रेजन अनुसार इसे चेंज कर सकते हैं तो अब हम अपने चार्जिंग केबल्स को देख लेते हैं कैसे करते हैं चार्ज अपने एरफोन्स को तो दोस्तों जैसे कि आप सब देख सकते हैं यहाँ पर टोटल दो सेंसर लगाई गई है यहाँ पर एक सेंसर के उपर एम्यों का ब्रेंडिंग है और इसका पॉली कार्पोनेट बॉड़ी है और यह जो एरफोन्स है वो फुल मैकनेटिक है दोस्तों आप सब देख सकते है यह देखिए दोस्तों यह बिल्कुल चिपक गई यह देखिए क्योंकि यह फुल मैगनेटिक है यह देखिए दोस्तों बिल्कुल अलग ही नहीं हो रही है जब तक आप इसे अलग ना करें तो यहां पर यह देखिए दोस्तों कुछ ब्रेंडिंग और स्पेसिफिक इसन यहां पर भी लिखा गया है यह देखिए दोस्तों यहां पर चार्जिंग पॉर्ट है यूस्पी 2.0 और यहां पर पावर की है और बॉल्यूम अप एंड डाउन और प्रिवियस और स्टैंड बाई मोड भी है यहां पर मौजूद यह देखिए दोस्तों यह मैं कर रहा हूँ और यह हो गया है मेरा एरफोन आउन यह देखिए दोस्तों एलेडी इंडिकेटर है जो वो जल रही है तो यह रहा मेरा चार्जिंग केबल तो इसे ऐसे यहां पर लगाना है और चार्ज कर लेना है अपने एरफोन्स को तो यह बिल्कुल इजी है इसका चार्जिंग मैनुवल आप सब देख सकते हैं यह देखिए दोस्तों तो चलिए अब हम कुछ गाना प्ले करते हैं उससे पहले कर लेते हैं अपने इस इन एरफोन्स को कनेक्ट अपने मोबाइल के ब्लुटूथ के साथ तो पहले मैंने किया अपने मोबाइल के ब्लुटूथ को आन और वहां पर यह देखिए दोस्तों आ गया अपने एर फोन का सिम्बॉल जो की है सॉरी दोस्तो मैंने गलत आइकॉन में क्लिक कर दिया था तो यहां पर यह देखिए दोस्तो भी एच सिक्स्टी वान करके इसका जो सिम्बॉल है वह आएगा आपके मोबाइल के ब्लुटूथ के अंदर तो यह हो गया है कनेक्ट और यह देखिए दोस्तो यहां पर यह देखिए दोस्तो इसका जो बैटरी है वह भी दिखा रहा है मेरे फोन में तो अब हम करते हैं अपने इन एर फोन में गाना प्ले और देखते हैं इसका जो साउंड क्वालिटी है कैसा होता है तो यह देखिए दोस्तों यह इसका जो sound quality है बहुत ही अच्छा है दोस्तों बिल्कुल extra bass के साथ और इसका जो louder noise है वो बहुत ही अच्छा है और इसमें जो मेरे को खास बात लगी वो है noise cancellation system जो की इसका बहुत ही अच्छा है दोस्तों तो यहाँ पर यह देखिए दोस्तों मैं कर रहा हूँ अपने volume को increase तो यह volume जो है बहुत ही louder दे रहा है और आपको अगर इतना louder नहीं सुनना हो तो आप decrease button को click करके अपने song का sound वो slow कर सकते हैं दोस्तों तो अब हम सुन लेते हैं दोस्तों इस earphone से कुछ गाना क्षप। तो दोस्तों आप सब सुन रहे हैं थे इस ब्लूटूथ एरफोन से गाना तो आप सब को यह अच्छी लगी हो तो ज़रूर बाई करें इस एरफोन को तो गाइस यह था में आज का वीडियो जिसमें मैंने आप सब को अन्बॉक्सिंग करके दिखा इस एम्यो ब्लूटूथ हेट सेट का और उसके बाद मैंने आप सब को दिया इसका फुल ओवर्विव तो यह वीडियो आप सब को कैसी लगी हो नीचे कमेंट बॉक्स में जरू हुआ हुआ